दो English वर्ड सिखाता हूं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका माइंड बहुत फास्ट चलता है, जो किसी की बात को बहुत जल्दी समझ लेते हैं, जिनका माइंड अलर्ट रहता है। उन लोगों को बोलते हैं क्विक विटेड या फिर sharp witted. He is quick witted यानी उसका दिमाग बहुत तेज चलता है। क्विक विटेड का ऑपोजिट यानी वो लोग जिनका दिमाग धीरे चलता है, जो बात को धीरे धीरे समझते हैं, टाइम लगाते हैं किसी की बात को समझने में, उन्हें कहते हैं dull witted. Dull witted. He is dull witted यानी वो ढीला है, उसका दिमाग धीरे काम करता है। Hindi थ्री वर्ड्स। मैंने प्यार किया। जब बात डमशराड्स की हो तो मुझे कोई नहीं हरा सकता। When it comes to dumb charades no one can beat me. Dumb charades तो हुआ गेम का नाम। When it comes to मतलब जब बात इस चीज की हो, जब बात इस चीज पर आए। When it comes to dumb charades no one can beat me. जब आप किसी की बात से सहमत होते हो, उससे अग्री करते हो, तो आप कहते हो yes that's correct, yes that's right. इसके लिए एक मॉडर्न Phrase सिखाता हूं। आप बोल सकते हो ट्रू that. True that मतलब yes that's correct, that's right, true that. Sakshi,
What now?
Sakshi ने कहा what now, इसका मतलब है अब क्या हो गया। बहुत बार हमारे पास कोई अपनी परेशानी लेकर आता है, रोते रोते आता है, अपनी प्रॉब्लम लेकर आता है, तो हम कहते हैं अब क्या हुआ, what now. एक English Phrase सिखाता हूं। जब हम एक्साइटमेंट के कारण या इमोशंस के कारण जज्बातों में बह जाते हैं और कुछ भी कर जाते हैं, उसके लिए English Phrase है got carried away. Got carried away यानी जज्बातों में बह गया। मैं उसकी इमोशनल स्टोरी सुनकर जज्बातों में बह गया और उसे अपने सारे पैसे दे दिए। I got carried away by his emotional story and gave him all my money.
Awal, मुझे नया फ़ोन चाहिए।
ये ले लो।
नया चाहिए।
अरे ये नए जैसा ही है। It's as good as new. It's as good as new मतलब ये बिल्कुल नए जैसा है। अगर आप किसी की बात से डिसएग्री करते हो, सहमत नहीं होते हो और आपने ये पॉइंट सामने वाले को बताना हो, पर सामने वाला आपसे एज में बड़ा हो या पोजीशन में बड़ा हो या आपका सीनियर हो या कोई ऐसा दोस्त हो जो आपकी बात का बुरा मान सकता है, तो उसकी रिस्पेक्ट का ध्यान रखते हुए आपको पोलाइटली अपनी बात कहनी है, ये कहते हुए विद ड्यू respect. सो अपने सेंटेंस के शुरू में लगाओ विद ड्यू respect और फिर अपनी बात कहो। With due respect I think you should not do this. मुझे लगता है कि आपको यह नहीं करना चाहिए।
Awal, तुम्हारी मीटिंग थी ना तीन बजे?
चार बज गए, तुम्हारे कारण मेरी मीटिंग मिस हो गई।
मैंने क्या किया?
अरे तुमने बताया नहीं कि तीन बज गए।
Don't pick a fight with me.
Sakshi ने कहा don't pick a fight with me. इसका मतलब है कि Zabardasti ladai मत शुरू करो। पिक अ फाइट का मतलब होता है कि जानबूझकर कुछ बोलकर उकसाकर लड़ाई शुरू करना। Don't pick a fight with me, मेरे साथ Zabardasti ladai मत शुरू करो।
अगर किसी की बात सुनकर कहना हो Ajeeb baat hai, तो इसे English में कहने के छह तरीके बताता हूं। आप कह सकते हो दैट्स स्ट्रेंज, या फिर आप कह सकते हो दैट्स बिजार, या फिर आप कह सकते हो दैट्स नॉट नॉर्मल, आप बोल सकते हो दैट्स ऑड, या आप बोल सकते हो दैट्स अनयूजुअल, या फिर दैट्स वियर्ड। मान लो आपसे कोई कहता है कि चोरी उसी ने की है और आपने कहना हो बेशक, यानी आपको सामने वाले की बात पर पूरा यकीन है, आपको कोई शक नहीं है इस बात पर, बेशक। इस बात को English में कहने के आठ तरीके हैं, मैं आपको बताता हूं। आप कह सकते हो नो डाउट, या फिर डाउटलेसली, या अनडाउटेडली, या विदाउट अ डाउट। आप कह सकते हो अनक्वेश्चनेबली, या फिर अनडिनायबली, या फिर हैंड्स डाउन, या फिर without a shadow of doubt. बहुत गर्मी लग रही है यार।
मुझे तो बहुत ठंड लग रही है।
We both are worlds apart. We both are worlds apart मतलब Hum dono ek dusre se bohot alag hai, बिल्कुल ऑपोजिट हैं। We both are worlds apart. इस मजेदार वीडियो की तरह मेरा फुल कोर्स भी बहुत अलग है, बहुत खास है, जिसमें मैंने step by step beginner level से एडवांस लेवल तक English के सारे कॉन्सेप्ट्स को मजेदार तरीके से क्लियर किया है और English के सेंटेंसेस बनाना सिखाया है। इस कोर्स में आपको मिलेंगे 60 वीडियो लेसन्स, नोट्स मिलेंगे, क्विजेस मिलेंगे, प्रैक्टिस ग्रुप होगा जहां स्टूडेंट्स ऑडियो और टेक्स्ट मैसेजेस में प्रैक्टिस करते हैं और कोर्स कंप्लीट होने पर सर्टिफिकेट भी मिलेगा। इस कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर आप Awal English डॉट कॉम पर भी जा सकते हैं। अगर होना है सफल तो फॉलो Awal।